पापा अंकुसा एकादसी वर्थ कथा धर्मराज जी दिश्टर भगवान स्री किर्षन जी से कहने लगे कि हे भगवन मैं आपको कोटी कोटी नमन करता हूँ हे के सव आपने मुझे आश्विन मास के किर्षन पक्स की एकादसी अर्थात इंद्रा एकादसी के बारे में विश्टार पूर्वक बतलाया अब आप केरपा करके मुझे आश्विन मास के शुकल पक्स की एकादसी के विशय में भी बतलाईए इस एकाजसी का क्या नाम है? तथा इसके वर्थ का क्या विधान है? इसका वर्थ करने से किस फल की प्राप्ति होती है? केरपा यह सब विश्तार पूर्वक कहिए। आस्विन मास के शुकलपक्स की एकाजसी के दिन इच्छित फल की प्राप्ति के लिए भगवान विश्नु का पूजन करना चाहिए। इस पूजन के द्वारा मनुश्य को स्वर्ग लोग की प्राप्ति होती है। और मनुश्य को यम के दुख नहीं भोगने पड़ते। मनुश्य को पापों से बचने का द्रड संकलप करना चाहिए। भगवान विश्नु का ध्यान करना किसी भी रूप में सुख दायक और पाप नाशक है। प्रन्तु पापा अंकुशा एकाची के दिन भगवान विश्नु का शमरन और किर्तन करने से सभी कलेशों और पापों का नास हो जाता है। भगवान श्री किर्शन ने कहा, है धर्मराज मैं आश्विन माज की पवितर पापां कुशा एकाची की कथा सुनाता हूं। तुम ध्यान पूर्वक सुनो। प्राचीन समय में विंद्य परवत पर क्रोधन नाम का एक सिकारी रहता था। वे बड़ा क्रूर और पापी था। उसका सारा जीवन हिंचा, लूट पाट, मध्यपान, गलत संगती और पाप कर्मों में बीता। जब उसका अंतिम समय आया, तब यबराज के दूद सिकारी के पास आये और यमदूत ने सिकारी से कहा कि कल तुम्हारे जीवन का अंतिम दिन है, हम तुम्हें कल लेने आएंगी। यह बात सुनकर सिकारी भूट डर गया, और महरसी अंगीरा के आश्रम में पहुचा, और महरसी अंगीरा के चर्णों पर गिर कर प्राथना करने लगा फिर इसीवर मैंने जीवन भर पाप कर्मी किये हैं, किरपा कर मुझे कोई ऐसा उपाय बताएं जिससे मेरे सारे पाप मिट जाए और मुझे मोक्स की प्राप्ति हो जाए। उसके निवेदन करने पर महरसी अंगीरा ने उसे आश्रम मास की शुकल पक्स की पापा अंकुष महरसी अंगीरा के कहें अनुसार उस सिकारी ने पापा अंकुषा एकाज्सी का वर्त किया NPC और किये गए सारे पापो से चुटकार पालिया। और इस वर्त और पुजन के पर भाव से वै विशनु लोग को गया। जब यम्राज के यम दूत ने इस चमतकार को देखा, तो वैसिकारी को बिना लिये ही यमलोक वापस लोट गया भगवान स्री किर्शन बोले हे राजन आस्विन मास की पवित्र पापांकुशा एकाथसी सब पापों को हरने वाली है पिर्थवी परजितने तीर्थ और पवित्र देवाले हैं उन सब के सेवन काफल भगवान और उनके किर्थन मातर से मनुश्य प्राप्त कर लेता है हे राजन एकाथसी को दिन में उप्वास और रात्री में जागरन करने से अनाया से विश्नु धाम की प्राप्ति हो जाती है ओम नमो नारायन